हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आप लोगों के लिए objective general English by SP Bakshi. दोस्तों बेहतरीन एक किताब और बेहतरीन वो पढ़ाने वाला, दोस्तों मजा ही आ जाएगा आप लोगों को। एक एक लाइन, एक एक सेंटेंस, एक एक क्वेश्चन हम यहाँ पे सॉल्व करवा रहे हैं। बहुत ज्यादा समय नहीं लगाते हुए सीधा चलता हूं दोस्तों। चैप्टर नंबर सेवन के लगातार रूल्स चल रहे हैं, पिछले वीडियोस आपने देखे होंगे। आगे बढ़ते हैं अगले रूल के लिए। दोस्तों यहां जो रूल आज आपके साथ शेयर किया जा रहा है twelve number, the use of causative verb. अब ये क्या होता है दोस्तों कॉजेटिव verb, ये समझना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको शायद एक दो बार पहले के वीडियोस में बता रखा है, आप आराम से उन्हें देखिएगा। अगर मैं पानी पी रहा हूं तो आई ड्रिंक वाटर, लेकिन मैं पानी पिला रहा हूं तो I made him drink water. ये ध्यान से ध्यान रखिए, मतलब ये बात आपको ध्यान रखनी है कि आपको कॉजेटिव, कॉजेटिव मतलब कोई कॉज करवा रहे हो आप, किसी से कोई कार्य करवा रहे हो, आप मेक से, गेट से, हैव से, कॉज, इनसे करवाते हो। जैसे कैसे दोस्तों, I made my friend write a letter. ध्यान से देखिएगा, I made my friend write a letter का मतलब है मैंने मेरे एक मित्र से लेटर लिखवाया। My friend was made to write a letter. अगर आपको याद होगा हमने ये कहा था दोस्तों, मैं फिर से लिख देता हूं कि एक्टिव के केस में क्या होगा, आपको जो भी मेक या इस तरह के verb बनेंगे इसमें टू आपको मिसिंग करना पड़ेगा और सीधा इन्फिनेटिव लाना पड़ेगा। लेकिन अगर ये पैसिव होगा तो आपको याद रखना पड़ेगा टू अगर जहां लगना है वहां लगेगा। यानी कुल मिला के यहां I made my friend write letter, यहां पे टू नहीं आया था। My friend was made to write a letter, यहां पे आपका टू जरूर आएगा। एक और एग्जांपल देखते हैं दोस्तों, he got his house painted, got his house painted by expert painters. Expert painter के द्वारा he got his house. He had a house demolished, had a house demolished मतलब उसने जाके डिमोलिश नहीं किया। डिमोलिश का मतलब क्या है? गिरा देना, तहस नहस कर देना, नस्ते नाबूद कर देना। मतलब उसने खुद से ये डिमोलिश नहीं किया, उसने ये डिमोलिश करवाया। उसने खुद ने पेंट नहीं किया, उसने ये पेंट करवाया। तो अगर कोई कार्य आप करवा रहे हो, खुद नहीं कर रहे हो, करवा रहे हो, वहां पे यूज लिया जाता है दोस्तों कॉजेटिव verb. इसको थोड़ा और अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। यहां देखिएगा, ये कह रहा है दोस्तों इन सेंटेंस फर्स्ट, फर्स्ट वाले में the causative verb make is followed by direct infinitive, जिसका मैंने कहा था right. In the second sentence make is followed by to write because it is a passive voice. अगर आपको याद हो ये बातें हम कर चुके हैं, आपको याद रखना है दोस्तों, जब एक्टिव वॉइस होगा तो मेक को डायरेक्ट इन्फिनेटिव चाहिएगा, इसी का पैसिव होगा तो वहां make plus to plus infinitive चाहिएगा दोस्तों। But we can say They caused him to leave India. यहां अगर कॉज का प्रयोग करेंगे तो caused him to leave India कह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वैसे नॉन फाइनाइट verb के रूल्स में आप चेक कर सकते हैं, रूल नंबर सेकंड भी दे रखा है और सारे वीडियोस हमारे हमारे चैनल पे उपलब्ध हैं। तो यहां हमने पॉजिटिव verb के बारे में जाना। नेक्स्ट रूल पढ़ते हैं दोस्तों, रूल नंबर थर्टीन, तेरह नंबर रूल क्या है वो देखते हैं दोस्तों। When negative ideas are introduced in a noun clause, noun clause पढ़ा था हमने, तो जब भी कभी नेगेटिव आइडिया जो है अगर वो इंट्रोड्यूस किया जाएगा with the following verbs in principal clause, अगर इमेजिन, थिंक, बिलीव और सपोज, ध्यान से देखेगा ये चारों verb पे ही ये रूल अप्लाई हो रहा है। अगर आप इमेजिन, थिंक, बिलीव और सपोज की बात करते हैं तो इट इज बेटर या advisable to make principal clause in negative. आप एक काम करो, प्रिंसिपल क्लॉज ही क्लॉज ही नेगेटिव बना लो। ये ये कहना चाह रहे हैं कि अगर नाउन क्लॉज नेगेटिव है तो आप नाउन क्लॉज का उसको छोड़ दो और प्रिंसिपल क्लॉज को ही नेगेटिव बना लो। कब? जब इमेजिन, थिंक, बिलीव और सपोज, केवल इन चारों में, हर एक जगह नहीं, केवल इन चारों में। दोस्तों एग्जाम्पल के तौर इसने ये कहा है कि ये रूल अप्लाई नहीं होगा I hope में, तो होप को छोड़ देते हैं। I don't think he will pass, I don't think he will pass, हमने क्या किया, इसको I think बना लिया, ही विल नॉट पास ऐसा किया। तो ये जो तरीका है वो तो इनकरेक्ट है। मतलब हमने क्या किया था, अगर हमारा नाउन क्लॉज नेगेटिव है, अगर हमारा नाउन क्लॉज नेगेटिव है, हमने कहा जो इसका प्रिंसिपल कॉज है आई डोंट थिंक, ये प्रिंसिपल क्लॉज है, इसी को नेगेटिव बना लो। हमने यही तो कहा, अगर हमारा प्रिंसिपल क्लॉज नेगेटिव है तो एडवाइजेबल क्या है कि इसको ही आप नेगेटिव बना लो। ठीक उसी प्रकार से I don't suppose she will pass, ये करेक्ट है, हमने यहां पे इसी को ही नेगेटिव का रूप दे दिया हमारे प्रिंसिपल क्लॉज को, हमने नाउन क्लॉज पे दिमाग नहीं लगाया कि उसे नेगेटिव नहीं करना है। तो अगर हमारा नाउन क्लॉज नेगेटिव है तो इट इज एडवाइजेबल, यह कहा जाता है आप लोगों से कि हमारे प्रिंसिपल क्लॉज को ही आप नेगेटिव बना लो। आखिरी रूल पढ़ते हैं दोस्तों, रूल नंबर 14, अच्छे से देखिएगा। ये कहना चाह रहा था position of verb in the clause beginning with as and then when the subject is hidden. अगर हिडन है तो उसका मीनिंग क्या है। जैसे द गेस्ट, बहुत सारे गेस्ट हैं, came on time as were hoped, it was hoped actually. यहां पे अगर आप देखें तो इट वॉज होप्ड होना चाहिए, मतलब यहां जो समझाना चाह रहा है यहां पे सब्जेक्ट हिडन है, हिडन किसके लिए दोस्तों, इट के लिए। तो इट वॉज होप्ड, जैसा कि उम्मीद की गई गेस्ट जो हैं समय पर आए। तो क्या ये बात समझ आ रही है? एक और एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, the guest came more in number, गेस्ट बहुत सारे आए, बहुत सारे नंबर में आए, देन दे वर एक्सपेक्टेड, मतलब वो जितना उनको एक्सपेक्ट किया था उससे कहीं ज्यादा आए। क्या ये बात समझ आ रही? तो यहां क्या हिडन है दोस्तों, दे हिडन है। There were more mangoes than it was expected, again वही इट वाज एक्सपेक्टेड, भाई जितनी उम्मीद की थी हमने उससे ज्यादा मैंगो थे, तो हमने क्या किया, वर की जगह पे इट वॉज एक्सपेक्टेड था, मतलब यहां पे इट हिडन है। और आखिरी देखिए दोस्तों, there were more servant than they were required, मतलब कौन सर्वेंट्स के लिए आया है, दे वर रिक्वायर्ड। तो हाँ, हमने देखा दोस्तों किस तरीके से अलग अलग जगह पे verb के अलग अलग रूप आपको लेने होते हैं। बट ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, मैं जो एक एक सेंटेंस आपको पढ़ा रहा हूं, जो एक एक सेंटेंस हम यहाँ कर रहे हैं, आप बस उसको पढ़ते चले जाइए, करते चले जाइए, इंग्लिश का लेवल बेटर होता चला जाएगा। यहाँ पे आज का वीडियो समाप्त करते हैं, आज का सेशन समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्लास जो होने वाली दोस्तों, verb को ऑलमोस्ट एंडिंग पे है। नेक्स्ट क्लास में कुछ रेगुलर वर्ब्स को पढ़ेंगे, समझेंगे, एंड दैट इज इट. उसके बाद नेक्स्ट जो क्लास होगी दोस्तों, सीधा एक्सरसाइज पे होगी। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.